Hello everyone, welcome to Physicsmath. तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे स्केलर एंड वेक्टर का JEE Mains का PYQ total detail solution, जो कि jee mains में स्टार्टिंग 2012 से अभी तक लेटेस्ट जो क्वेश्चन पूछा गया है। तो चलिए इसको हम लोग स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आज का है, when a vector A equal to दे दिया है two I cap plus three J cap plus two K cap is subtracted from vector B, it gives a vector equal to two J, then the magnitude of vector B will be. क्या होगा बी का मैग्नीट्यूड? तो हम लोग क्या क्या बोल रहा है यहाँ पर से, ए को बी से सब्ट्रैक्ट किया गया है, मीन्स बी माइनस ए उसका वैल्यू दे दिया है टू जे कैप, और ए भी ऑलरेडी दे दिया है, तो बी का वैल्यू कितना आ जाएगा, वेक्टर बी आ जाएगा two J cap plus A vector. So B का वैल्यू आ जाएगा two J cap plus A vector दे दिया है two I cap plus three J cap plus two K cap. अब हम लोग इसको फिर से अरेंज कर लेते हैं। बी का वैल्यू कितना आ जाएगा, two I cap plus five J cap plus two K cap. ये हम लोग को बी का वैल्यू आ गया। अब बी का मैग्नीट्यूड पता नहीं क्या है, पूछ रहा है वो, the magnitude of vector B क्या होगा, तो हम लोग इसका मैग्नीट्यूड फाइंड कर लेंगे। तो ये आ जाएगा टू स्क्वायर इधर से plus five square plus two square, तो सॉल्व होकर कितना आ जाएगा, बस हम लोग कोफिशिएंट का स्क्वायर करके ऐड कर, कर दिए, square root of four plus twenty five plus four, तो ये आ गया स्क्वायर रूट ऑफ थर्टी थ्री। तो ऑप्शन हम लोग को देखिए square root of thirty three कहीं नहीं है, तो इसमें आपको ग्रेस मिलेगा। ये क्वेश्चन जो है ग्रेस वाला क्वेश्चन था, इसका करेक्ट आंसर होगा square root of thirty three, but कोई ऑप्शन में नहीं है। शायद यहाँ पर हो सकता था बट टाइप नहीं किया है, नहीं किया है तो नहीं होगा, तो ऐसा क्वेश्चन में ग्रेस मिलेगा। ये ग्रेस वाला क्वेश्चन था। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैच करना है, लिस्ट वन लिस्ट टू दे दिया है, बोल रहा है क्या करेक्ट होगा, तो कॉलम मैचिंग का है। तो देखिए यहाँ पर हम लोग ए का देखते हैं, C minus A minus B equal to zero. C का अपोजिट में होगा वेक्टर ए और वेक्टर बी एक ट्रायंगल में, तो सी का डायरेक्शन का अपोजिट किसमें है, देखिए सी का डायरेक्शन का अपोजिट ए और बी। तो इस ऑप्शन में फोर में देखिए सी है एंटी क्लॉकवाइज सेंस में, बट ए और बी है क्लॉकवाइज सेंस में, तो ए का फोर हो जाएगा। ए का फोर कहाँ कहाँ पर है, ए का फोर ए में है और बी में है, सी और डी में नहीं है, तो हम लोग सी और डी को पहले काट देंगे, आंसर एलिमिनेट हो गया। अब हम लोग बी का चेक करते हैं। बी क्या है, A minus C minus B. A का अपोजिट है सी और बी, ए का अपोजिट सी और बी होना चाहिए, तो ए इधर है देखिए अगेन, और सी और बी इसका अपोजिट है, तो बी का हो जाएगा क्या, थ्री हो जाएगा। ए है, ए का टेंडेंसी है एंटी क्लॉकवाइज और सी और बी दोनों है क्लॉकवाइज, तो ए अपोजिट हो गया इसका, सी और बी का, तो बी का जो हो जाएगा करेक्ट मैच हो जाएगा थ्री, तो बी का करेक्ट मैच थ्री हो जाएगा। तो ये ऑप्शन बी में ही मिल रहा है और तो कोई ऑप्शन में नहीं है। हम लोग यहाँ से आगे चेक भी नहीं करेंगे, ऑप्शन बी को टिक कर लेंगे, तो इसमें टाइम सेव हो सकता है आपका। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, the magnitude of vectors O A, O B and O C in the given figure are equal. O A, O B और ओ सी इक्वल है, the direction of O A plus O B minus O C with X axis क्या होगा। तो इक्वल मैग्नीट्यूड हम लोग इसको कुछ ए बोल देते हैं सबका, ए, और हम लोग इसको कंपोनेंट फॉर्म में लिख लेते हैं। तो ओ ए वेक्टर को पहले लिख लेते हैं एक्स वाई कंपोनेंट में, तो कितना हो जाएगा A cos thirty degree I cap plus A sine thirty degree J cap. तो ओ ए वेक्टर हम लोग का आ गया यहाँ से A root three by two I cap plus A by two sine thirty degree one by two J cap. Then again O B को हम लोग लिखते हैं, ओ बी देखिए इधर एक्स पॉजिटिव वाई नेगेटिव, तो A cos sixty degree I cap minus A sine sixty degree J cap. तो हम लोग ओ बी को यहाँ से लिख लिए क्या, A by two I cap minus A root three by two J cap. हम लोग वेक्टर ओ सी को लिखते हैं, ओ सी वेक्टर इधर सेकंड क्वाड्रेंट में है, X negative Y positive, so minus A cos forty five degree I cap, X component इसका वाई कंपोनेंट कितना आ जाएगा प्लस में plus A cos forty five degree J cap. अब हम लोग को ये फाइंड करना है O A plus O B minus O C.
O A plus O B minus O C. So O A का वैल्यू ये हो गया हम लोग को, देखिए पहले मिल चुका है, ओ बी भी मिल चुका है और ओ सी भी मिल चुका है। पुट कर लेते हैं हम लोग यहाँ पर, तो एक्स कंपोनेंट एक साथ लिख लेते हैं हम लोग। यहाँ पर क्या है, A root three by two, यहाँ पर है एक्स कंपोनेंट हम लोग का कितना है इसमें ओ बी में ए बाई टू, और इसमें है ओ सी का वैल्यू लिख ही लेते हैं पहले एक बार, ये आ जाएगा कितना, थोड़ा सा इसको हम लोग पहले लिख लेते हैं वैल्यू, तो इसका वैल्यू आ जाएगा कितना, ओ सी का value minus A by root two I cap plus A by root two J cap. तो ये ओ सी वेक्टर आ गया। तो चलिए इसको पहले हम लोग एक बार अंडरलाइन कर लेते हैं फाइनल वैल्यू को। ओ बी का वैल्यू इधर, ओ ए का वैल्यू इधर और ओ सी का वैल्यू इधर। हम लोग को लिखना है O A minus O B, O A plus O B minus O C, O A plus O B minus O C. तो कंपोनेंट को एक साथ लिख लेते हैं हम लोग, एक्स कंपोनेंट, ये दोनों प्लस में है, ये माइनस में है, तो तीनों प्लस में आ जाएगा। तो एक्स कंपोनेंट तीनों का प्लस में आ जाएगा। देखिए ये और ये दोनों प्लस में है, ए ओ और ओ ए और ओ बी प्लस में है, ओ सी माइनस में है, तो यहाँ पर ये माइनस प्लस हो जाएगा। तो A root three by two plus ये इसका X component A by two और इसका प्लस में ए बाई रूट टू, ये सब आई कैप। देन ये दोनों को यहाँ पर क्या O A plus O B है, तो ये दोनों एक साथ ऐड हो गया, तो कितना हो गया, प्लस साइन लेते हैं हम लोग यहाँ से ए बाई टू और ये हम लोग का minus A root three by two, और यहाँ पर ओ सी जो है माइनस में होगा, माइनस ओ सी है तो इसका कंपोनेंट हो जाएगा निगेटिव में, तो minus A by root two, ये जे कैप वाला है। तो हम लोग का ये वेक्टर मिला O A plus O B minus O C. अब हम लोग को इसका क्या करना है, एंगल विथ एक्स एक्सिस, तो टेन थीटा ले लेते हैं एंगल। हम लोग टेन थीटा को क्या लिखते हैं, Y component by X component. ये वेक्टर का वाई कंपोनेंट है ये वाला पार्ट जे कैप, और एक्स कंपोनेंट है ये वाला। वेक्टर का वाई कंपोनेंट बाय वेक्टर का एक्स कंपोनेंट जो भी है, तो उसको हम लोग पुट करते हैं ए बाय रूट टू ए बाई टू है, Y component minus A root three by two minus A by root two divide by X component कितना है, A root three by two plus A by two plus A by root two. तो अभी हम लोग एक कॉमन लेके कैंसिल कर देंगे इधर और एलसीएम ले लेंगे, तो ये फाइनली सॉल्व करके आप लोग को इसका वैल्यू आ जाएगा टेन थीटा का value one minus root three minus root two divided by root three plus one plus root two. तो ऐसा कौन सा ऑप्शन है, नीचे में तीनों प्लस में है, देखिए तीनों प्लस में है, ऑप्शन सी में है, ऊपर में है one minus root three minus root two. तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका क्या, सी नंबर। ये जस्ट कैलकुलेशन है, सिंप्लीफाई इजीली कर सकते हैं इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो इसमें बोल रहा है the resultant of these forces O P O Q O R O S O T is approximately how much newton, magnitude क्या होगा, रिजल्टेंट होगा क्या, मैग्नीट्यूड नहीं रिजल्टेंट पूछ रहा है। ओ पी इधर है ट्वेंटी न्यूटन दे दिया है, ओ क्यू दे दिया है ten, O R, O R again ten, O S fifteen and O T fifteen. तो इसका रिजल्टेंट फाइंड करना है। तो बहुत सा आसान सा क्वेश्चन है, बस कंपोनेंट में हम लोग इसको ब्रेक करेंगे। डायरेक्ट हम लोग लिखते हैं रिजल्टेंट का एक्स कंपोनेंट, रिजल्टेंट का एक्स कंपोनेंट, रिजल्टेंट का एक्स कंपोनेंट मतलब सारे वेक्टर का एक्स कंपोनेंट, ओपी का एक्स कंपोनेंट। तो टेन एक्स एक्सिस से कितना एंगल बनाया ये सिक्सटी डिग्री, देखिए सिक्सटी डिग्री, ये थर्टी है तो ये सिक्सटी बनेगा। तो ऐसे लिख लेते हैं ना, O P X plus O Q X plus O R X plus O S X plus O T X. तो ये सॉल्व होकर के आ जाएगा ओ पी का एक्स कंपोनेंट ट्वेंटी और एक्स एक्सिस एंगल बना रहा है ये कितना सिक्सटी डिग्री, बिकॉज ये थर्टी है, तो twenty cos sixty degree plus O Q ये टेन है, ten cos thirty degree Then O R ये बना रहा है 45 डिग्री, तो 10 cos 45 degree. O S, O S कहाँ है? ओ एस इधर है, एक्स कंपोनेंट निगेटिव में जाएगा तो यहाँ पर माइनस हम लोग ले लेते हैं बिकॉज इसका निगेटिव एक्स में है, तो minus 15 cos 45 degree. And O T, O T देखिए कितना है इसका, ओ टी 15 है, तो 15 का अगेन ये एक्स एक्सिस के साथ 30 डिग्री बना रहा है, तो ये माइनस निगेटिव एक्स है, तो माइनस 15 कॉस 30 डिग्री। तो आर एक्स जो सॉल्व करना है वो आ जाएगा हम लोग का 20 कॉस 60, तो कितना आ जाएगा 20 1 बाई टू, तो 20 by two plus 10 cos 30 root three by two plus 10 cos 45 one by root two minus 15 cos 45, तो ये 15 by root two and minus 15 cos 30 15 root three by two. अब आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपको वैल्यू अप्रॉक्सीमेटली आ जाएगा ये 9.25। चेक कर सकते हैं, ये बेसिक सा बात है, आप लोग कर सकते हैं। 9.25 आ जाएगा आर एक्स। तो यहाँ से हम लोग ऑप्शन ए को टिक कर सकते हैं, आगे कैलकुलेशन नहीं भी करना है। तो अब अगर वाई आर वाई फाइंड करेंगे तो सबका यहाँ पर से साइन में एंगल ले लेंगे हम लोग यहाँ पर और एक्सिस देख लेंगे। तो एक को करने के बाद यहाँ पर दूसरा ऑप्शन ऐसा कुछ है ही नहीं, तो हम लोग टाइम वेस्ट क्यों करेंगे, इसका डायरेक्ट ए टिक करके हम लोग आगे निकल सकते हैं। और अगर आप लोग को नहीं फाइंड करना है बाय प्रोसेस तो आर वाई लिखेंगे यहाँ पर हम लोग, यहाँ पर आर वाई लिखेंगे और सबका यहाँ पर वाई कंपोनेंट ले लेंगे जो भी है जितना भी वेक्टर का है, तो उससे हम लोग को एक अलग दूसरा वाई कंपोनेंट आ जाएगा, डेफिनेटली 5 ही आएगा वो टोटल सॉल्व करके। तो ये था हम लोग का क्वेश्चन जो कंपोनेंट पर बेस्ड था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, next question, two forces having magnitude A and A by root two are perpendicular to each other, the magnitude of their resultant क्या होगा। तो एक का मैग्नीट्यूड है ए और दूसरा का मैग्नीट्यूड है A by two, are perpendicular to each other.
क्या हो जाएगा इसका मैग्नीट्यूड रिजल्टेंट का? एंगल 90 डिग्री है तो हम लोग को रिजल्टेंट का फॉर्मूला तो पता है, आर होता है क्या, square root of P square plus Q square plus two P Q cos theta, P square plus Q square plus two P Q cos theta. P square तो एक ए दे दिया है, A square plus Q square, दूसरा वेक्टर ए बाई टू का square plus two A A by two cos ninety degree. ये दो वेक्टर है ना, एक वेक्टर पी ले लेते हैं हम लोग ए और क्यू ले लेते हैं हम लोग कितना ए बाई टू, और थीटा हम लोग ले लेते हैं 90 डिग्री। इसमें पुट कर लेंगे, सॉल्व कर लेंगे। यहाँ से हम लोग को आर का वैल्यू कितना आ जाएगा, square root of A square plus A square by four, और ये टर्म तो जीरो आ जाएगा, तो ये हो जाएगा कितना, आसान सा है, four square plus A square five A square root five, और नीचे में यहाँ पर आ जाएगा क्या, फोर नीचे है तो टू आ जाएगा, root five by two, A square है तो ए आ जाएगा, तो root five by two A इसका ऑप्शन हो जाएगा C correct. Then next question है, a vector in X Y plane makes an angle 30 degree with Y axis, the magnitude of Y component of vector दे दिया है यहाँ पर two root three, the magnitude of X component of vector क्या होगा। तो हम लोग का वेक्टर का कंपोनेंट दे दिया वाई कंपोनेंट, वेक्टर को हम लोग कुछ ले लेते हैं भी, और वो एंगल बना रहा है 30 डिग्री विद वाई एक्सिस, तो हम लोग ऐसे लिख सकते हैं क्या, v cos 30 degree that is two root three, तो v root three by two that is two root three, root three cancel हो गया, भी का वैल्यू आ गया फोर, मीन्स वेक्टर का मैग्नीट्यूड फोर है। इसका एक्स कंपोनेंट क्या होगा, तो ये एक्स एक्सिस से 60 बनाएगा बिकॉज वाई से 30 बना रहा है एंगल। डायग्राम उससे हम बना के देख सकते हैं इसका हम लोग। यहाँ पर एक वेक्टर है भी, वो वाई एक्सिस से एंगल बना रहा है 30 डिग्री, एक्स एक्सिस से 60 डिग्री बनाएगा। इसका वाई कंपोनेंट जो है भी का, भी वाई, वो दे दिया है टू रूट थ्री, तो भी एक्स क्या होगा ये पूछ रहा है। भी फोर मिल गया, अब भी एक्स कितना हो जाएगा, देखिए डायग्राम से v cos 60 degree, v cos 60 degree हो जाएगा इसका भी वाई, तो भी का वैल्यू मिला है फोर और कॉस 60 डिग्री हाफ, तो इसका एक्स कंपोनेंट आ गया टू, तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, एक्स कंपोनेंट इसका हो जाएगा two. Next question, जस्ट वन सेकेंड, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोल रहा है a mosquito is moving with velocity v equal to zero point five t square plus zero point five t square i cap plus three t j cap plus nine t k cap metre per second and accelerating in uniform conditions. What will be the direction of mosquito after two second. तो यहाँ पर हम लोग टी का वैल्यू टू पुट कर लेंगे, जो भी का एक्सप्रेशन दिया हुआ है zero point five into t square, t का वैल्यू टू पुट कर लेंगे, i cap plus three t का वैल्यू टू पुट कर लेना, यहाँ पर जो दिया हुआ है एक्सप्रेशन उसमें j cap plus nine k cap. ये वेलोसिटी वेक्टर है, वेक्टर को हम लोग ऐसे लिख सकते हैं। ये four into zero point five, तो ये हो जाएगा two i cap plus six j cap plus nine k cap. What will be the direction of mosquito after two second. Direction मतलब डायरेक्शन कोसाइन को हम लोग पहले सोचेंगे और उसके बाद हम लोग वहाँ पर टेन के फॉर्म में लाएँगे, बिकॉज ऑप्शन टेन के फॉर्म में दिया हुआ है। तो पहले हम लोग कॉस लेते हैं, तो इसका हम लोग कॉस थीटा लेंगे, क्या हो जाएगा direction, what will be direction of mosquito after two second. दो सेकेंड के बाद इसका डायरेक्शन हम लोग को पूछ रहा है। तो यहाँ पर देखिए वाई एक्सिस से डायरेक्शन ले रहा है, दो ऑप्शन में, दो ऑप्शन में एक्स एक्सिस से ले रहा है। पहले हम लोग direction cosine along y axis find करके देखते हैं, कोई ऑप्शन नहीं मैच करेगा तो एक्स में जाएँगे फिर। तो cos theta direction cosine y component ऊपर लेना होता है, वाई कंपोनेंट सिक्स है, डिवाइड बाय नीचे वाले का टोटल का मैग्नीट्यूड, तो टू का स्क्वायर प्लस सिक्स का स्क्वायर प्लस नाइन का स्क्वायर, तो मैग्नीट्यूड ले लेंगे वेक्टर का। यहाँ से कॉस थीटा हम लोग को सॉल्व करके कितना आ जाएगा सिक्स, और नीचे यहाँ पर जो टर्म है कितना नाइन एट्टी वन प्लस ये आ जाएगा हम लोग का four plus thirty six plus eighty one, ये सॉल्व हो गया, आ गया six by square root of one twenty one, तो ये हो गया six by eleven cos theta. अब टेन थीटा क्या होगा, कॉस थीटा हम लोग को मिला है तो टेन थीटा परपेंडिकुलर बाय बेस होता है, ये बेस बाय हाइपोटेनियस मिला है, तो परपेंडिकुलर हम लोग फाइंड कर सकते हैं। परपेंडिकुलर तो eleven square minus six square, तो परपेंडिकुलर आ गया हम लोग का वन ट्वेंटी वन minus thirty six, perpendicular आ जाएगा आपको रूट एट्टी फाइव, तो root eighty five perpendicular by base six, तो वाई एक्सिस से ही हम लोग को आ गया यहाँ पर root eighty five by six, जो कि ऑप्शन में पहला ऑप्शन में ए में है, tan inverse root eighty five by six from Y axis. तो अब आगे, आगे हम लोग चेक नहीं करेंगे, एक्स से भी चेक कर सकते थे बट अगर ऑप्शन नहीं मिलता आपको तो फिर से वाई में आना पड़ता। तो यहाँ पर दो ऑप्शन वाई में था, दो ऑप्शन एक्स में था। जेड में होता तो हम लोग जेड में भी चेक करते, डायरेक्शन कोसाइन अलॉन्ग जेड एक्सिस लेते तो ऊपर में यहाँ पर नाइन वाई जेड कंपोनेंट लेना होता, नीचे फिर मैग्नीट्यूड। तो इस तरह डायरेक्शन कोसाइन में क्या होता है, direction cosine along X axis मतलब X component divide by total magnitude vector का जो भी है। Y direction cosine along Y axis, Y component by vector का magnitude, and direction cosine along Z axis, Z component by vector का मैग्नीट्यूड। तो बट ऑप्शन को देख करके हम लोग वाई को सेलेक्ट किए। देन नेक्स्ट है क्वेश्चन है, देखिए बोल रहा है statement one, if three forces F one, F two and F three are represented by sides of a triangle and F one plus F two equal to minus F three, then these three forces are concurrent force and satisfy the condition for equilibrium. बिल्कुल करेक्ट है, स्टेटमेंट वन करेक्ट है, यहाँ पर कंकरेंट फोर्स होगा। देन स्टेटमेंट टू बोल रहा है triangle made up of three forces F one, F two and F three and as its sides taken in same order satisfy the condition for translatory equilibrium. Translatory equilibrium मतलब क्या हो गया, रिजल्टेंट जीरो। तो बिल्कुल सही है, अगर हम लोग तीन फोर्स को लेंगे सेम ऑर्डर में तो उसका रिजल्टेंट जीरो हो जाएगा, तो वेक्टर का रिजल्टेंट जीरो हो गया मतलब वो ट्रांसलेटरी इक्विलिब्रियम में है। In light of the above two statement choose most appropriate answer from the given below. तो ये दोनों करेक्ट है, स्टेटमेंट वन भी करेक्ट है और स्टेटमेंट टू भी करेक्ट है। तो यहाँ पर हम लोग का क्या ऑप्शन है, statement one is false but statement two is true, ये गलत हो गया। Both statement one and two is true, तो ये सही हो जाएगा। One true and B false, ये गलत। One both statement one and two are false, ये भी गलत। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। तो ये आसान क्वेश्चन था, स्टेटमेंट का क्वेश्चन एक डाल दिया था वेक्टर में। तो आगे का पार्ट में हम लोग दो तीन पार्ट और लाएँगे और उसमें वेक्टर का टोटल क्वेश्चन जो JEE Mains में आया है सबको डिस्कस किया जाएगा, कुछ कॉन्सेप्ट भी बताया जाएगा। तो मिलते हैं हम लोग फिर नेक्स्ट पार्ट में। Thank you.